रामू ने अपनी पत्नी के लिए इस बालकनी में वॉशिंग मशीन और वॉश वॉशन इस प्रकार से लगवाया है, लेकिन जब इसकी पत्नी कपड़े धोने आती है।
इस हरामजादे रामू ने ये वॉशिंग मशीन कैसे लगवा दी है? इनमें मैं पानी कैसे डालूंगी? और ये पाइप भी ऐसे ही खुला छोड़ दिया है और ना कपड़े सुखाने के लिए कोई हैंगर लगवाया है।
रूपा, तुम गुस्सा मत हो, मैं अभी इसे अपनी बुलडोजर से खाली करके डिजाइनर साहब को तुम्हारे हिसाब से बनाने को कहता हूँ।
डिजाइनर साहब, सबसे पहले आप इस पाइप को ईंट से कवर कर दो।
नहीं रूपा, इससे ये पाइप जल्दी खराब हो जाएगा, इसलिए हम इसके ऊपर काले कलर की मजबूत टेप लगाकर इसके आगे लकड़ी का रेक बनाएंगे, जिसमें तुम्हारे सफाई की ओर इलेक्ट्रॉनिक के सामान रखे जाएंगे। अब इसके साइड में दोनों वॉशिंग मशीन लगाकर इनके ऊपर वॉश वॉशन लगाएंगे, जिससे तुम इनके अंदर आसानी से पानी भर सकती हो। इनके ऊपर दीवार पर एक रेक और बनाएंगे, जिसमें हार्पिक और डिटर्जेंट पाउडर रखेंगे।
डिजाइनर साहब, अब आप कपड़े सुखाने के लिए छत में ही हैंगर लगा दो।
नहीं रूपा, जब हवा चलेगी तो ये कपड़े नीचे गिर सकते हैं, इसलिए हम इस साइड में इस प्रकार का हैंगर लगाएंगे और एक हैंगर इसके नीचे रखेंगे। इनके आगे जाली वाला गेट लगा देंगे। अब आप भी इस बालकनी के नज़ारे को देखकर बताऊं, ये डिजाइन आपको कैसा लगा है।